तो जैसा कि youtube पर पूरे यूट्यूबर को ही go live together का फीचर मिल चुका है तो आप सबको भी मिल गया होगा go live together का फीचर। तो जब आपको मिल चुका है तो आपको इससे यूज करना आना चाहिए। अगर आपको यूज करना नहीं आता है तो हम आज की इस वीडियो आपको सिखाएंगे कि go live together use kaise kare। बोले तो go live together kaise aaye। जैसे कि आप लाइव स्ट्रीम पहले आते थे वैसे ही go live together में भी है, बस इसमें कुछ चेंजेस है जो कि आज की इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। अगर आपको go live together का फीचर मिल चुका है तो अगर आप go live together नहीं करते तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। इसी वजह से सबसे पहले सीख लो go live together कैसे यूज करते हैं। उसके बाद आप अपने चैनल पर हफ्ते में एक दो बार go live together जरूर से करेगा। और साथ ही साथ मैं आपको एंड में बताऊंगा कि अगर आप go live together use करते हो और go live together आते हो तो आप कैसे अपने go live together में ज़्यादा से ज़्यादा वॉचिंग ला सकते हो। मैं आपको कुछ देर के बाद बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा go live together use kaise kare। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए go live together use kaise करें वो जानते हैं बिना किसी इंट्रो के। बाद में वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके 2023 से पहले थ्री के सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दीजिएगा।
go live together use kaise kare वो बताने के लिए आ चुका मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। और उसके लिए आपको सबसे पहले youtube एप्लीकेशन को ओपन करना है। और जब आप youtube एप्लीकेशन को ओपन कर लोगे उसके बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है और लास्ट के सेकेंड नंबर में आपको go live together का फीचर मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप चाहो तो कैमरा को यहाँ पर क्लिक करके पीछे भी ले जा सकते हो, तो यहाँ पर मैं इतना ही रहने देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइटल देना, जो भी आप अपने लाइव स्ट्रीम का टाइटल देना चाहते हैं आपको वो देना है। तो जैसे कि यहाँ पर मैं दे देता हूँ लाइव चैनल चेकिंग, यहाँ पर मैं बताने के लिए दे दिया हूँ, आप जो भी लिखना चाहे आप लिख लीजिएगा। उसके बाद आपको अनलिस्टेड पर क्लिक करके अपने इस लाइव को पब्लिक पर सिलेक्ट कर लेना है। तो मुझे अभी पब्लिक नहीं करना है, मैं आपको बता रहा हूँ, इसी वजह से मैं इसको अनलिस्टेड ही रहने देता हूँ। आपको पब्लिक सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर, यहाँ पर क्लिक करके देख लेना कि ये नो पर सिलेक्ट है या फिर नहीं है। अगर नहीं है तो नो पर सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा और नीचे आना है और मोर ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप चाहो तो अपने इस लाइव स्ट्रीम का शेड्यूल में भी लगा सकते हो। उसके लिए इसको इनेबल कर लेना। जिस भी डेट को और जिस भी टाइम पर आप लाइव स्ट्रीम आना चाहते हैं वो डेट और टाइम सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये मुझे नहीं करना है शेड्यूल, मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। उसके बाद आप एडवांस सेटिंग पर क्लिक करिएगा। एडवांस सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप चाहते हैं कि आप जो लाइव स्ट्रीम कर रहे हो उसका मोनिटाइजेशन इनेबल हो, तो उसके लिए आपको इनेबल मोनिटाइजेशन पर क्लिक कर देना। जब आप इनेबल मोनिटाइजेशन पर क्लिक कर दोगे तो जो आप लाइव आओगे उसका मोनिटाइजेशन ऑन हो जाएगा।
तो मुझे नहीं करना है लाइव का मोनिटाइजेशन ऑन, इसीलिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। मैं बता रहा हूँ, आप चाहो तो आप कर सकते हो। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक कर दोगे तो लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपको यहाँ पर कुछ सेकेंड मांगेगा। तो जब ये पूरा सेकेंड हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर पेंसिल का आइकन दिखेगा, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप अपलोड थंबनेल पर क्लिक करके आप जो भी थंबनेल लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। मान के चलिए कि मुझे ये वाला थंबनेल लगाना है तो मैंने उस पर क्लिक कर लिया। उसके बाद इसको इस तरीके से छोट कर लेना। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो जब आप सेव पर क्लिक कर दोगे तो आपका थंबनेल सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको कॉपी इनवाइट लिंक पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका लिंक कॉपी हो जाएगा और कॉपी जो लिंक किया है वो आप जिसके पास सेंड करोगे वो आपके लाइव को ज्वाइन करेंगे और आपसे लाइव बातचीत भी करेंगे। लेकिन आप जिसके पास लिंक सेंड नहीं करोगे वो बस आपके लाइव में ज्वाइन रहेगा, वो आपसे लाइव बातचीत नहीं कर सकता है। जैसा कि इंस्टाग्राम पर होता है ना, वैसे वो आपसे बात नहीं कर सकता है ज्वाइन होके। उसके लिए आपको उसके पास लिंक सेंड करना पड़ेगा आपको, तभी वो लाइव ज्वाइन होके आपसे लाइव बातचीत कर सकता है। और आप चाहे तो डायरेक्ट यहाँ पर सेंड इनवाइट लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ पर व्हाट्सएप इंस्टाग्राम पर भी भेज सकते हो। तो जहाँ पर आपको भेजना है आप भेज दीजिएगा। उसके बाद आप
नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जब आप नेक्स्ट पर क्लिक कर दोगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और जब ये इंटरफेस हट जाएगा उसके बाद आप गो लाइव पर क्लिक करके आप अपने इस लाइव को पब्लिक कर सकते हो। तो मुझे अभी पब्लिक नहीं करना, इसी वजह से मैं बस बता रहा हूँ। जब आप गो लाइव पर क्लिक कर दोगे तो आपके लाइव का नोटिफिकेशन सभी सब्सक्राइबर के पास चला जाएगा और आपका लाइव जो है पब्लिक हो जाएगा। उसके बाद आपने जिसको भी लिंक सेंड किया होगा अगर वो ज्वाइन करते हैं आपके लाइव को तो उसका पिक्चर यहाँ पर दिखाएगा, मतलब उसका वीडियो यहाँ पर दिखाएगा और उनसे आप लाइव बातचीत कर सकते हो। जैसे कि आप इंस्टाग्राम पर बात करते थे, कोई भी लाइव आता था तो उसके लाइव में आप जाते थे, रिक्वेस्ट सेंड करते थे, अगर वो एक्सेप्ट करते थे तो आप उनसे लाइव बातचीत कर सकते थे। वैसे ही अब आप यहाँ पर कर सकते हो। और एक और बात है, मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप जिसको भी लिंक सेंड किए होंगे, अगर वो लिंक पर क्लिक करके आपके लाइव को ज्वाइन करते हैं, उसके बाद जो भी आपके मोबाइल के स्क्रीन पर कमेंट वगैरह शो होगा वही कमेंट वगैरह उनके मोबाइल में भी शो होगा जो आपके लाइव को ज्वाइन किए रहेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैं कमेंट पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर टॉप लाइव चैट नॉन वो सब भी कर सकते हो। उसके बाद आप थ्री डॉट पर क्लिक करके शेयर पर क्लिक करके और लोगों के पास लिंक सेंड कर सकते हो, या फिर आप चाहते हैं कि मैं और लोगों को यहाँ से ऐड गेस्ट करके उसको मैं जोड़ना चाहूँ तो उसके पास लिंक सेंड करने के लिए फिर से आप थ्री डॉट पर क्लिक कर सकते हो। उसके बाद ऐड गेस्ट पर क्लिक करके उसके पास लिंक आप सेंड करोगे तो वो जब लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके लाइव को वो ज्वाइन कर पाएंगे, लाइव बातचीत आपसे कर पाएंगे। उसके बाद आप कैमरा को आगे करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप कैमरा को आगे भी कर सकते हो। उसके बाद फिर से आप चाहते हैं कि मैं कैमरा को फिर से पीछे करूं तो फिर से आप उस पर क्लिक करके आप कैमरा को पीछे कर सकते हो।
तो इस तरीके से आप go live together को यूज कर सकते हो। और मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप go live together करते हो तो आप कैसे अपने go live together में वॉचिंग ज़्यादा बढ़ा सकते हो। तो जैसा कि अगर आप go live together करते हो तो उसमें किसी को भी ज्वाइन कराने के लिए आपको उसके पास लिंक सेंड करना होगा, जो कि आप व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर जाके आप उसको एक एक बंदे को सेंड करोगे, जिससे आपका टाइम भी बहुत ही ज़्यादा बेकार जाएगा। और आपको करना क्या है, जब भी आप go live together करें तो लिंक कॉपी कर ले, कॉपी करने के बाद अपने कम्युनिटी टैब में उस लिंक को पोस्ट कर दे और जो कोई भी आपके लाइव में ज्वाइन होगा बस आपको कह देना है कि मैंने कम्युनिटी पोस्ट में लिंक डाल दिया है, जाके क्लिक करिए और ज्वाइन हो जाइए और हमसे बात करिए। अगर ऐसा नहीं करोगे तो आपको एक एक करके सभी को लिंक सेंड करना पड़ेगा, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टाइम वेस्ट वाली बात है। इसी वजह से आपको जो बोला है आपको वही करना है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना एंड देखते रहिए RJ tech two M. By the way, community tab use करने का सही तरीका जानने के लिए इस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा और ये वीडियो भी बुरा नहीं है तो आप जाके ज़रूर से देख सकते हो। आप सबके लिए बहुत ही यूजफुल वाला वीडियो मैंने रखा है।